उप मुख्यमंत्री तिजस्वी यादब का बड़ा बयान बिहार में जल्द लागू होगी फिल्म पॉलिसी बिहार में ही होगी अफ फिल्मों की बड़ी प्यमाने पर शूटिंग बिहार में फिल्म इंडस्ट्री को मिलेगा बढ़ाबा बिहार में खेल कोटे से 81 खिलाडियों को नौकरी, बीडियो इंस्पेक्टर और दरोगा बनेंगे खिलाडी, जल्द ही मिलेगी सभी को नौकरी, जल्द सौपा जाएगा सभी को नियुक्ति पत्र, उपमुख्यमंत्री तिजस्वी यादव ने की घोशना, दयानिधी के बया इसी लिए हम लोग सब लोग हमारी सिर्का नितीजी के नित्वित में रएक दिशा में, हर एक झेट्र में हम लोग काम कर रहे हैं, हर लोगों के लिए काम कर तो इससे काफी फाइदा होगा, अब आप शोची जो खेल कौलिक्स हम लोग ने लाया, आब उसमें से जो लोग तो इस तरह से लोगों को फादा हुआ है इसके बाद आई टी पॉलिसी है आपका टूरिजम पॉलिसी जो है यह सारे चीज़ें आप लोगों का सवाल है कि भाई जो तमिलाडु नेता ने जो बात कहीं पहली बात तो जो करुणार दिजी की पाटी है डीम के पाटी समाजी किनाय में विश्वास रखती हैं अगर उनके दल के अगर कोई भी नेता अगर बिहारीयों के बारे में कुछ बोलते बोले हैं बिहार यूपी के लोगों के लिए तो बहुत निंदा करने वाली बात ह इससे हम लोग सहमत रही हैं बिहार और यूपी के लोगों को जो मखदूर है पूरे देश में जो है मांग उठते हैं लोग डिमांड करते हैं अगर वो ना जाए तो उनकी जंदिगी जो है ठप हो जाएगी और दूसरे राज़िए और यह बात जो है लोगों को समझना चा लोग आकर के नाला साफ कर रहे हैं यह कुछ भी साफ कर रहे हैं अगर यह बात अगर वह बोलते कि कुछ विशेज जाती के लोग ही नाला साफ कर रहे हैं तो यह बात होती है कि भाई एक विशेज जाती के लोग ही क्यों नाला साफ कर लेकिन उनका कहना अगर बिहार कोई दल में हो बचना चाहिए यह देश एक देश है एक देश है हर एक प्रांथ के लिए हम बिहार के लोग दूसरे राज्यों के लोगों के सम्मान करें और हम अपेक्षा भी करते हैं कि दूसरे राज के जो लोग है बिहार रुपी का भी सम्मान करें इस तरह की बात नहीं ह बनीचे ओनीचे ओना